Hello everyone, welcome to my channel. चलिए स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। आज हम लोग डिस्कस करेंगे पर्यावरण के तत्व, एलिमेंट्स ऑफ इन्वायरमेंट। तो एलिमेंट्स ऑफ इन्वायरमेंट कितने हैं? तो वो है तीन। कौन कौन से हैं? तो वायुमंडल, स्थलमंडल और जलमंडल। ये तीन क्या है? एलिमेंट्स ऑफ इन्वायरमेंट। आज हम लोग डिस्कस करेंगे लिथोस्फीयर, मतलब स्थलमंडल के बारे में। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। सबसे पहले है स्थलमंडल में क्या है, देखते हैं। स्थलमंडल के अंतर्गत पृथ्वी के वे भाग आते हैं। देखिए, स्थलमंडल के अंतर्गत पृथ्वी के वे भाग आते हैं जो कठोर शैलों से बने होते हैं, मतलब स्थलमंडल के ऊपरी भाग। ठीक है, तो जो ये किस चीज़ के बने होते हैं? ये कठोर शैलों से बने होते हैं। पृथ्वी के ऊपरी भाग को भूपृष्ठ या भूपर्पटी कहते हैं। यहाँ पे देखिए पिक में, ये देखिए, पृथ्वी के ऊपरी भाग को क्या कहते हैं? भूपर्पटी। ये पृथ्वी के ऊपरी भाग को भूपर्पटी कहते हैं। इसे अर्थ क्रस्ट भी, इंग्लिश में इसको क्रस्ट बोलते हैं। तो यह पृथ्वी के सबसे ऊपरी परत है। ठीक है, तो भूपर्पटी यानी जो क्रस्ट की जो मोटाई होती है वो अलग-अलग, अलग, अलग-अलग तरीके से होती है। जैसे कि समुद्र के तल में इसकी मोटाई कम होती है और सबसे ज़्यादा मोटाई इसकी कहाँ होती है? तो ये पर्वतों पर होती है। तो इस तरीके से भूपर्पटी की मोटाई है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। भूपर्पटी जो है अवसादी शैलों द्वारा निर्मित होती है। देखिए, ये भूपर्पटी अवसादी शैलों द्वारा निर्मित होती है। अब भूपर्पटी, अब आगे देखते हैं संरचना। संरचना में हम लोग सबसे पहले देखेंगे कि पृथ्वी की सबसे ऊपरी परत को क्या कहते हैं? भूपर्पटी कहते हैं। अभी मैंने बताया था कि पृथ्वी के सबसे ऊपरी परत को भूपर्पटी कहते हैं। ये कौन सा पार्ट है? ये भूपर्पटी है। इस परत में सिलिका, देखिए इस परत में सिलिका और एल्यूमिनियम की मात्रा क्या होती है? वह सबसे अधिक होती है। सिलिका और एल्यूमिनियम की मात्रा इसमें अधिक होती है, इसी कारण से इसका नाम क्या है? सियाल। तो इसको सियाल भी कहते हैं। सिलिका और एल्यूमिनियम की अधिकता के कारण इसको सियाल कहते हैं। ठीक है, ये आगे देखते हैं, चट्टानें और मिट्टियां भूपर्पटी की सबसे ऊपरी परत है। ये दिख रहा है आप लोगों को, चट्टानें और मिट्टियां जो है पृथ्वी की सबसे, भूपर्पटी की सबसे ऊपरी परत है। आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं कि क्रस्ट के नीचे, देखिए आप लोग इसको पॉज करके नोट डाउन कर लीजिएगा, मैं इसको पिक से आप लोगों को अच्छे से समझा देती हूँ। तो ये देखिए, क्रस्ट के नीचे का पार्ट जो होता है, क्रस्ट के नीचे के पार्ट को हम लोग कहते हैं मेंटल। ये पूरा क्या है? मेंटल। तो इसको दो पार्ट में डिवाइड किया, एक दुर्बलता मेंटल है और या फिर ऊपरी मेंटल और निचला मेंटल, ठीक है। तो ऊपरी मेंटल मतलब ये दुर्बलता मेंटल भी इसको कहा जाता है। तो इसमें एक पॉइंट ये है कि ज्वालामुखी की जो क्रिया होती है, ज्वालामुखी की जो क्रिया होती है ये यहीं पे संपन्न होती है। कहाँ पे? दुर्बलता मेंटल में ही, दुर्बलता मेंटल में ही ज्वालामुखी की जो क्रिया होती है वो संपन्न होती है, ठीक है। तो मेंटल की गहराई कितनी होती है? देखिए मेंटल की गहराई कितनी है? पूरा उनतीस सौ, two hundred ninety twenty nine hundred kilometre जो है इसकी गहराई है, जिसमें कि सात सौ जो है दुर्बलता मेंटल, बाकी जो है ये आंतरिक मेंटल, ठीक है, निचला मेंटल। तो और मैंने बताया कि ज्वालामुखी की क्रिया यहीं से संपन्न होती है। इसमें किस चीज़ की अधिकता होती है? तो इसमें होती है अधिकता, इसमें अधिकता होती है सिलिका और मैग्नीशियम। देखिए सिलिका और मैग्नीशियम की अधिकता के कारण इसे क्या कहा जाता है? सीमा, सीमा कहा जाता है। मतलब सी, सिलिका और मैग्नीशियम की अधिकता के कारण इसको, इस परत को, मेंटल को सीमा भी कहा जाता है। I think अभी आप लोगों को चीज़ें समझ में आ रही होंगी। आगे देखते हैं, ये देखिए क्रोड, पृथ्वी की सबसे आंतरिक, पृथ्वी के सबसे आंतरिक परत कौन सी है? तो वो है क्रोड। इसको भी दो पार्ट में डिवाइड किया गया है, बाह्य क्रोड और ये आंतरिक क्रोड। बाह्य क्रोड जो है वो देखिए द्रवित अवस्था में होती है और जो आंतरिक क्रोड है वो पूर्णतः ठोस अवस्था में होती है। लोहा, लोहे और इसमें किसकी अधिकता होती है? लोहे और निकिल। लोहे मतलब फेरस और निकिल की अधिकता के कारण इसको क्या कहा जाता है? इसको कहा जाता है निफे, ठीक है। तो हम लोग देखिए इसको कहा जाता है सियाल, सियाल, सीमा और इसको निफे, ठीक है। अभी आप लोगों को समझ में आ गया। आगे बढ़ते हैं। और एक और पॉइंट ये कि गुरुत्वाकर्षण का, पृथ्वी के अंदर जो गुरुत्वाकर्षण का बल है वो यहीं से, देखिए उसका स्रोत, जो उसका सोर्स है वो यही है क्रोड, क्योंकि इसमें लोहे की अधिकता होती है और ये ठोस अवस्था में होती है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आगे देखेंगे हम लोग शैल के बारे में। शैल जो कि भूपर्पटी की रचना किससे हुई है? अभी हम लोगों ने भूपर्पटी को ऊपर देखा है, तो भूपर्पटी की रचना किससे हुई है? तो भूपर्पटी की रचना होती है, हुई है शैलों से, ठीक है। शैल, शैल एक या एक से अधिक खनिजों के मिलने से बनते हैं। एक या एक से अधिक खनिजों के मिलने से क्या बनता है? तो वो बनता है शैल।
तो शैल के प्रकार देख लेते हैं हम लोग सबसे पहले। तो सबसे पहले है आग्नेय शैल। देखिए मैंने ऐसे इंडिकेट पॉइंट कर दिया है, इसको मैं डिटेल में बता देती हूँ। प्राथमिक शैल इनको कहते हैं, प्राथमिक शैल भी आग्नेय शैल को प्राथमिक शैल भी कहा जाता है, ठीक है। पृथ्वी के अंदर जब गर्म एवं पिघला पदार्थ रहता है, जो पृथ्वी के अंदर गर्म और पिघला पदार्थ उसको क्या कहते हैं? मैग्मा, ठीक है। और यही मैग्मा जब ज्वालामुखी के रूप में पृथ्वी के ऊपर आ जाता है तो यह किस नाम से जाना जाता है? तो इसको हम लोग कहते हैं लावा, ठीक है। तो इसको कहते हैं हम लोग लावा। तो जब ये ठंडा हो जाता है तो ठंडा होने पर ये अत्यंत ही कठोर हो जाता है और आग्नेय शैल का जो आग्नेय शैल का रूप ले लेता है, ठीक है। अब इसकी विशेषताएं, इसमें क्या-क्या क्वालिटीज़ होती हैं? तो इसमें जीवाश्म का अभाव होता है। इसमें फॉसिल्स, फॉसिल्स मतलब जीवाश्म का अभाव होता है। ये रवेदार एवं दानेदार होते हैं और इसमें देखिए परत का भी अभाव होता है, इसमें कोई परत नहीं होता है। और एग्जाम्पल देख लेते हैं, ग्रेनाइट, बेसाल्ट, गैबो और डायराइट चट्टाने जो है वो आग्नेय शैल के उदाहरण है। और धातु में देख लेते हैं सोना, चांदी, लोहा और अभ्रक, ये क्या है? आग्नेय शैल, ठीक है। तो ये धातु है और ये है चट्टाने। आगे बढ़ते हैं, आगे कुछ और भी देख लेते हैं। तो कुछ और भी इसकी क्वालिटीज़ है, जैसे कि ये कट, अत्यंत ही कठोर होती है और इनका अपरदन मतलब प्राथमिक शैल या फिर आग्नेय शैल का अपरदन जो है वो कम होता है। और आग्नेय शैल का संबंध ज्वालामुखी क्रिया से ही होता है। देखिए ज्वालामुखी अभी मैंने बताया था ना, ज्वालामुखी का मैग्मा जब लावा बन के बाहर आता है और वह अत्यंत ही ठंडा होने पर कठोर हो जाता है तो आग्नेय शैल बन जाता है। दूसरा शैल देख लेते हैं। तो दूसरा शैल है तृतीयक शैल, अवसादी शैल, सेडिमेंट्री रॉक्स। तो इनको क्या कहा जाता है? इनको द्वितीयक शैल भी कहा जाता है। अब देखिए डिफरेंस देखिए, ये परतदार होते हैं, ठीक है, ये परतदार शैल है। अवसादी शैल को परतदार शैल भी कहा जाता है। यहीं पे आग्नेय शैल में देखिए परत का अभाव होता है, डिफरेंस देख लीजिए। फिर इसमें देखिए अवसादी शैल में जीवाश्म पाए जाते हैं और आग्नेय शैल में क्या होता है, जीवाश्म नहीं पाए जाते हैं। तो ये नहीं को आप लोग बहुत अच्छे से ध्यान दीजिएगा। ये रवेदार नहीं होते हैं। कौन? अवसादी शैल जो है ये रवेदार नहीं होते हैं। अब देखिए खनिज तेल, कोयला जो है वह अवसादी शैल से ही प्राप्त होते हैं, क्योंकि क्योंकि इसमें जीवाश्म पाए जाते हैं, फॉसिल्स पाए जाते हैं। और यही जीवाश्म जो है पेट्रो का, जैसे कि खनिज तेल, कोयला, ये सब क्या है, ये ऊर्जा के साधन है। तो ये हमें कहाँ से मिलते हैं? अवसादी शैलों से मिलते हैं। एग्जाम्पल देख लेते हैं, बलुआ पत्थर, स्लेट, चूने का पत्थर, कोयला और खड़िया, ये अवसादी शैल के एग्जाम्पल हैं। एग्जाम्पल बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं।
आगे देख लेते हैं। कायांतरित शैल। अब कायांतरित शैल किसको कहते हैं? कायांतरित शैल किससे कहते हैं? आग्नेय तथा परतदार शैलों के रूप में, आग्नेय तथा परतदार शैलों के रूप में परिवर्तन के कारण ही जो है कायांतरित शैल का निर्माण होता है। मतलब जो अवसादी शैल मैंने भी बताया और आग्नेय शैल, इन शैलों में जो है परिवर्तन के कारण ही कायांतरित शैल का निर्माण होता है। और वो परिवर्तन किस कारण होता है? ताप, वो परिवर्तन होता है ताप और दाब के कारण। ताप और दाब के कारण जब इन शैलों में परिवर्तन होता है तो इस अपना रूप जो है, अपना मूल रूप बदल देते हैं। इन्हें रूपांतरित शैल भी कहते हैं। ये शैल अपना मूल रूप बदल देते हैं। जैसे कि देखिए संगमरमर क्या है? कायांतरित शैल का उदाहरण है। ग्रेफाइट, हीरा, ये सारे कायांतरित शैल के उदाहरण हैं। I hope चीज़ें आप लोगों को समझ में आ रही होंगी। एक पॉइंट यहाँ भी नोट करिए, पेट्रोलॉजी। पेट्रोलॉजी जो है वो शैलों का विज्ञान है। यहाँ क्लियर दिखाई नहीं दे रहा है, मैं लिख देती हूँ पेट्रोलॉजी। पेट्रोलॉजी जो है वो क्या है? शैल, शैलों का विज्ञान है। शैल के विज्ञान को क्या कहते हैं? पेट्रोलॉजी। और पेट्रोशास्त्री जो है इसके अध्ययनकर्ता को पेट्रोशास्त्री भी कहते हैं, पेट्रोशास्त्री कहते हैं। आगे देख लेते हैं, आगे देखते हैं धात्विक खनिज कौन कौन से हैं और अधात्विक खनिज। धात्विक खनिज में बहुमूल्य, बहुमूल्य धातु, लौह धातु और अलौहिक धातु। बहुमूल्य धातु में है सोना, चांदी, प्लेटिनम, ये बहुमूल्य धात्विक धातु हैं। और लौह धातु में है लोहा। अलौहिक धातु में देखिए तांबा, सीसा, जिंक, टिन और एल्यूमिनियम, ये अलौहिक धातु हैं। अधात्विक खनिज जैसे कि नाम से ही पता चल जाता है, इनमें धातु नहीं पाए जाते। तो गंधक, फास्फेट तथा नाइट्रेट, ये सारे अलौहिक धातु हैं। एक इंपॉर्टेंट पॉइंट जो सीमेंट, सीमेंट अधात्विक खनिजों का क्या है? ये मिश्रण है। ये अलग से अधात्विक खनिज नहीं है, यह अधात्विक खनिजों का मिश्रण है। तो फ्रेंड्स, I hope मेरी ये छोटी सी टॉपिक आप लोगों को अच्छी लगी होगी। आगे ऐसे इंटरेस्टिंग से टॉपिक मैं और भी प्रेजेंट करूँगी। आप लोग वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं फिर अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.